डियर व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना न भूलें। धन्यवाद।
Drishti IAS के Daily Current News प्रोग्राम में आपका स्वागत है। Daily Current News में चर्चा का विषय है International Anti-Corruption Day. आज यानी 9 December को International Anti-Corruption Day के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस भ्रष्टाचार और इससे निपटने के तरीकों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। यह दिन भ्रष्टाचार के मुद्दे से निपटने में समाज के हर हिस्से यानी व्यक्तियों, मीडिया कर्मियों आदि की भूमिका को उजागर करता है। साल 2021 के लिए इसकी theme your right your role say no to corruption रखी गई है। साल 2020 में इस दिवस की थीम यूनाइटेड अगेंस्ट corruption थी। भ्रष्टाचार के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 31 अक्टूबर 2003 को United Nations convention against corruption को अपनाया था। यह कन्वेंशन 2005 में लागू हुआ था। यह एकमात्र कानूनी रूप से बाध्यकारी सार्वभौमिक भ्रष्टाचार विरोधी साधन है जिसमें अधिकांश देश कन्वेंशन के पक्षकार हैं। राज्यों की पार्टियों का सम्मेलन यानी COSP, यह कन्वेंशन का मुख्य नीति बनाने वाला निकाय है। यह कन्वेंशन के कार्यान्वयन में राज्यों के दलों और हस्ताक्षरकर्ताओं का समर्थन करता है। यह भ्रष्टाचार विरोधी गतिविधियों को विकसित करने और लागू करने के लिए नीतिगत मार्गदर्शन देता है। International Anti-Corruption Day पर संचालित होने वाली पहलों में 6 सप्ताह का अभियान भी है। इसका उद्देश्य भ्रष्टाचार को रोकने और उसका मुकाबला करने में प्रमुख हितधारकों की भूमिका को उजागर करना है। वर्तमान दौर में भ्रष्टाचार एक वैश्विक बुराई बन गई है जिससे कोई भी देश अछूता नहीं है। रिपोर्टों के मुताबिक भ्रष्टाचार की वैश्विक लागत दुनिया के सकल घरेलू उत्पाद का लगभग 5% या 2.6 ट्रिलियन डॉलर है। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.